हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का यूट्यूब चैनल Jobs Today में। दोस्तों, बिहार स्वास्थ्य विभाग की तरफ से एक नई भर्ती आई है 2021 को लेकर, तो उसके बारे में हम डिटेल में बात करेंगे। दोस्तों, अगर बात करें इस वैकेंसी के बारे में तो यहाँ पे नंबर ऑफ पोस्टों की देख ले, यहाँ पे अठासी सौ तिरपन पोस्ट है मेल और फीमेल दोनों के लिए। दोस्तों, Last Date इस वैकेंसी को आवेदन करने के लिए 21-July-2021 तक आप लोग आवेदन कर सकते हैं, क्योंकि इसकी ऑनलाइन फॉर्म जो है वह शुरू हो चुकी है 1 जुलाई 2021 से ही। और आप ये वीडियो देख रहे हैं 2 जुलाई 2021 से, तो आप कृपया करके अगर एलिजिबल होंगे तो ज़रूर जाके आवेदन कीजिएगा, क्योंकि काफ़ी अच्छी पोस्ट है। यहाँ पे अठासी सौ तिरपन पोस्ट बहुत ही कम बारी ये जो है ये इतनी सारी वैकेंसी एक साथ आती है, तो अप्लाई आप लोग ऑनलाइन मोड से कर सकते हो। हम थोड़ी डिटेल में इस वैकेंसी के बारे में बात करेंगे, सिलेक्शन प्रोसेस क्या होगा, एग्जाम पैटर्न क्या है, एज, फीस, एजुकेशन क्वालिफिकेशन, ये तमाम चीज़ें हम बात करेंगे ताकि आपके मन में जो भी डाउट हो छोटी बड़ी वो यहाँ पे क्लियर हो जाए। दोस्तों आगे बढ़ेंगे उससे पहले मैं आप लोग से छोटी सी रिक्वेस्ट करना चाहूँगा, अगर पहली बार चैनल पर विजिट कर रहे हैं इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा दोस्तों। तो आगे बढ़ते हैं और देते हैं सभी जानकारी आपको। अब दोस्तों आप सभी देख सकते हैं यहाँ पे राज्य स्वास्थ्य समिति बिहार पटना के तरफ से ये भर्ती है। जो आवेदन संख्या की बात करें तो five oblique two thousand twenty one की है। राष्ट्रीय स्वास्थ्य मिशन के तहत राज्य के जिला स्वास्थ्य समिति के लिए ए एन एम के जो संविदागत पदों पर नियोजित हेतु सुयोग्य अभ्यर्थियों जो भारत के नागरिक हैं ऐसे ऑनलाइन आवेदन आमंत्रित किए जा रहे हैं। दोस्तों ये फॉर्म हालांकि ऑल इंडिया लेवल पे अगर आप किसी और भी स्टेट से बिलोंग करते हैं फिर भी आप आवेदन कर सकते हैं। टोटल यहाँ पे कुल पद बताया गया है अट्ठासी सौ तिरपन पोस्ट है जो कि ए एन एम की है। यहाँ पे आप लोग कैटेगरी वाइज पोस्ट देख सकते हैं। जनरल के लिए यहाँ पे जो है इक्कीस सौ सतहत्तर पोस्ट है, जनरल फीमेल के लिए ग्यारह सौ सड़सठ, ई डब्ल्यू एस के लिए छः सौ पैंसठ, ई डब्ल्यू एस फीमेल के लिए तीन सौ तेईस पोस्ट है, एम बी सी के लिए दस सौ अठासी पोस्ट, एम बी सी फीमेल के लिए पाँच सौ संतानवे पोस्ट, एस सी के लिए नौ सौ पंचानवे और एस सी फीमेल के लिए पाँच सौ इकतीस पोस्ट। वहीं पे बी सी की बात करें तो बी सी के लिए छः सौ छः पोस्ट है, बी सी फीमेल के लिए तीन सौ चौदह, एस टी के लिए तीन सौ चौदह और एस टी फीमेल के लिए यहाँ पे जो है अगर बात करें तो बीस पोस्ट है और बी सी डब्ल्यू बी सी वालों के लिए दो सौ चौरासी पोस्ट है, पोस्ट है यहाँ पे। तो ये चीज़ यहाँ पे आप लोग क्लियरली समझ चुके हैं। दोस्तों अगर बात करें सैलरी को लेके तो सैलरी यहाँ पे जो देख सकते हैं कहा गया है कि मानदेय आपकी जो प्रति माह रुपया होगी वो ग्यारह हज़ार पाँच सौ रुपया से स्टार्ट होगी आपकी सैलरी, ये चीज़ ध्यान रखिएगा। और धीरे धीरे आपकी जो है सैलरी बढ़ती रहती है, ये सभी को पता है। एजुकेशन क्वालिफिकेशन की बात करें तो दो साल का यहाँ पे जो है डिप्लोमा मांगा गया फुल टाइम, ठीक है। इन यहाँ पे जो है कहा गया है एक्सिलियरी नर्सिंग मिडवाइफ में जो है आपने ए एन एम की कोर्स की है, ट्रेनिंग आपने अगर किया है, ठीक है, तो आप आवेदन कर सकते हैं किसी भी बोर्ड या इंस्टीट्यूट से। लेकिन यहाँ पे कहा गया है सेकेंड देख सकते हैं पॉइंट में कि registration of candidates from Bihar nursing registration council, के माध्यम से ही आपने अगर किया है तो आप आवेदन कर सकते हैं। दोस्तों अगर एज को लेकर बात करें तो एज की जो है आपकी कट ऑफ तैयार जो की जाएगी एज के लिए वह 1 जून 2021 से यहाँ पे कहा गया कि किया जाएगा। General और EWS वाले कैंडिडेट के लिए 21 वर्ष से लेकर जो है 37 वर्ष तक वो आवेदन कर सकते हैं। फीमेल कैंडिडेट 21 वर्ष से जो है यहाँ पे वह 40 वर्ष तक आवेदन कर सकते हैं, जो General और EWS के कैंडिडेट हैं। BC और MBC मेल और फीमेल दोनों जो है 21 वर्ष से 40 वर्ष तक आवेदन कर सकते हैं। ST और SC की बात करें मेल और फीमेल की तो वो 42 वर्ष तक यहाँ पे आवेदन कर सकते हैं। ये चीज़ ध्यान रखिएगा आप सभी। दोस्तों वहीं पे अगर बात करें आरक्षण जो रोस्टर के है अनुमोदन के आलोक में कोटिवार रिक्त की संख्या में परिवर्तित हो सकती है, ये कहा गया है Official notification में ही आप लोग देख सकते हैं। आपका जो है शैक्षणिक योग्यता का कट ऑफ जो है 1/6/2021 से तैयार किया जाएगा। वहीं पे इस वैकेंसी को आवेदन करने के लिए डेट यहाँ पे देख सकते हैं। इस वैकेंसी को आप लोग 1 जुलाई 2021 से 10 बजे से जो है शुरू हुआ है ऑनलाइन आवेदन करना और Last Date 21 जुलाई 10 बजे तक जो है आप लोग कर सकते हैं आवेदन। उसके बाद दोस्तों APPLICATION FEE की बात कर ले, एप्लीकेशन हालांकि इसमें मेंशन नहीं किया गया है, लेकिन मैं बता दूं ये जो है दोस्तों एक ही पेज का notification आया है, लेकिन जैसी कोई और न्यूज़ मिलती है मैं बता दूंगा। तो APPLICATION FEE जो रखी गई है वो है General और EWS candidate और यहाँ पे OBC वालों के लिए, ठीक है। 500 रुपया जो है यहाँ पे Fee Payment मांगा गया है। 500 रुपया General, EWS और OBC वाले मेल कैंडिडेट के लिए 500 रुपया मांगा गया है। वहीं पे दोस्तों SC के लिए और ST के लिए और ऑल कैंडिडेट जो है यहाँ पे फीमेल के लिए उन्हें 250 रुपया जो है Fee Payment करना होगा। ये दोस्तों आप लोग ऑनलाइन मोड से कर सकते हो, डेबिट कार्ड, credit card या नेट बैंकिंग या आप बैंक ई चालान के थ्रू भी यहाँ पे Fee Payment कर सकते हो। दोस्तों इसकी सिलेक्शन प्रोसेस की बात करें तो एक आपकी रिटन एग्ज़ाम होगी इसमें और वो जो है ऑनलाइन मोड से होगी। ऑनलाइन आपकी कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट होगी जिसके माध्यम से आपकी यहाँ पे जो है वह सारा कुछ होने के बाद मेरिट बनेगी, फिर आपकी सिलेक्शन होगी। तो एक सिर्फ इसमें जो है वह लिखित परीक्षा है, लिखित नहीं कह सकते हैं, ये ऑनलाइन टेस्ट होगी दोस्तों, वही एक जो है इसकी सिलेक्शन की जरिया है। तो I hope दोस्तों मैंने आपको सभी जानकारी दे दिया है। अगर कोई भी तरह की अगर छोटी बड़ी और भी जानकारी चाहिए इस वैकेंसी के रिगार्डिंग सिलेबस के बारे में या और कुछ, तो आप ज़रूर कमेंट करिएगा दोस्तों, मैं आपको वहाँ पे हेल्प करने की ज़रूर कोशिश करूँगा। तो दोस्तों तब तक के लिए धन्यवाद, मिलते फिर अगली वीडियो में।